Hi friends, good morning. CAREER GUIDANCE में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज का जो VIDEO है ये आपका MPSC-212 का है। चलिए इसमें लेसन 3 तक हमारा जो, अ, चैप्टर है वो कंप्लीट हो चुका है। आज हम लेते हैं चैप्टर 4, नए वर्गों का उदय। चलिए इसमें देख लेते हैं और ये पीडीएफ है, इसका पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ब्रिटिश शासन ने नए सामाजिक, आर्थिक और राज्य व्यवस्था की शुरुआत के लिए नए भारतीय वर्ग की जरूरत को समझा, जिसने आधुनिक शिक्षा ग्रहण कर ली हो, खासकर कानून, तकनीकी, चिकित्सा तथा आर्थिक क्षेत्र में। सारे देश में आधुनिक शिक्षा व्यवस्था को शुरू करने का उद्देश्य उनके दिमाग में पहले से ही था और यह अति प्रसारित वर्ग नई सामाजिक, आर्थिक और प्रशासनिक व्यवस्था की देन थी। यह पेशेवर वर्ग ब्रिटिश शासक से पूर्व अनुपस्थित था और इस वर्ग ने विज्ञान एवं कला के क्षेत्र में आधुनिक ज्ञान अर्जित कर लिया था। ब्रिटिश द्वारा प्रस्तुत कानूनी व्यवस्था ने कानून का अध्ययन करने वालों को अवसर प्रदान किया। जिन्होंने चिकित्सा का अध्ययन किया उन्हें सरकारी अस्पतालों, मेडिकल कॉलेजों में लगाया गया। तो इस में हम देखेंगे कि, अ, ब्रिटिश, अ, शासनकाल में किन किन नए वर्गों का उदय हुआ, ठीक है ना। तो इसमें से क्वेश्चन ले लेते हैं। वर्ग जैसे आपके हो सकते हैं आर्थिक वर्ग, सामाजिक वर्ग, ठीक है ना, प्रशासनिक वर्ग, इन चीज़ों के लिए। तो इसमें पहले जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वही क्वेश्चन मैं लूँगी और मुझे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगता है कि औपनिवेशिक काल में नवीन वर्गों के उद्भव को रेखांकित करना, यानी कि कौन-कौन से नवीन वर्ग उद्भव हुए, जन्म हुए, आपको ये बताना है औपनिवेशिक काल में, ठीक है ना। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है। तो देखिए, अर्थव्यवस्था में परिवर्तन करना, जैसे भूमि संबंध को नया रूप देना, ठीक है ना, अर्थव्यवस्था में परिवर्तन करना, भूमि संबंध को नया रूप देना, भूमि से संबंधित जितने भी कानून थे उनको लागू करना, पूंजीपतियों वर्गों को भारतीय सामाजिक शोषण के लिए खोल देना और नई प्रशासनिक व्यवस्था का उद्गम, ये आधुनिक शिक्षा प्रणाली और नए उद्योगों को स्थापित करना नए सामाजिक वर्गों के उदय के प्रमुख कारण रहे हैं। तो नए सामाजिक वर्गों के उदय के प्रमुख कारण कौन-कौन से थे? यदि क्वेश्चन ये आता है कि नए सामाजिक वर्गों के उदय के मतलब सामाजिक वर्ग कौन-कौन से, तो अभी हम देख ही रहे हैं, पढ़ ही रहे हैं कि कौन से वर्गों का उद्भव हुआ, लेकिन नए सामाजिक वर्गों के उदय के कारण क्या थे? तो यहाँ पे यही होगा कि अर्थव्यवस्था में परिवर्तन करने के लिए, भूमि को, जो भूमि संबंधी जितने भी, अ, कानून हैं उनको नया रूप देने के लिए, और जो पूंजीपति थे वो भारतीय सामाजिक शोषण के लिए उनको खोल देना और नई प्रशासनिक व्यवस्था स्थापित करना और आधुनिक शिक्षा प्रणाली लागू करना, ये सभी, अ, मुख्य कारण थे सामाजिक वर्गों के उदय के, ठीक है। जैसे भूमि पर निजी संपत्ति की उत्पत्ति ने तथा रैतवाड़ी व्यवस्था ने नए वर्गों को जन्म दिया। देखिए, रैतवाड़ी जो आपकी रैतवाड़ी व्यवस्था वेरी इंपॉर्टेंट है और इसमें भूमि संपत्ति वर्ग, जमींदार और कृषक स्वामी वर्ग बने थे।
इसमें जो जमींदार वर्ग का एक तरह से कहना चाहिए कि उदय हुआ और उन्होंने बिचौलिए का इसमें काम किया था, ठीक है। जो कर लगाया जाता था वो कर वो जमींदार लेते थे किसानों से और साथ में वो कर अंग्रेज़ों को दे देते थे, उसका वन परसेंट वो अपने पास रखते थे। ये रैतवाड़ी व्यवस्था थी। और सबसे बड़ी बात इसमें ये कर दी गई थी कि निजी संपत्ति के अधिकार तथा ज़मीन पर मजदूरों को काम पर लगाना भी नए वर्गों के उदय का कारण रहा है, ठीक है। जैसे खेत मजदूर वर्ग, अनुपस्थित जमींदार वर्ग। अब इसमें थोड़ा आगे देख लेते हैं। वहाँ पर एक अन्य वर्ग, महाजन वर्ग का भी उदय था रैतवाड़ी व्यवस्था में, ठीक है ना। रैतवाड़ी व्यवस्था में जो भू राजस्व व्यवस्था थी उसमें जमींदार भू संपत्ति वर्ग का जन्म हुआ, लेकिन रैतवाड़ी व्यवस्था में महाजन वर्ग का जन्म हुआ था। बाजारी ताकतों के लिए नई अर्थव्यवस्था को खोलने से नए वर्गों का उदय हुआ और ब्रिटिश शासन के अंतर्गत दोनों यानी औद्योगिक एवं कृषि बाजार के लिए थे। पहले ही बता चुके हैं इसमें जब आपने फर्स्ट सेकंड जब लेसन इसमें देखा है तो उसमें हमने बताया था कि जो बाजार था उसका व्यवसायीकरण किया गया था, यानी कि अब जो फसल का उत्पादन सिर्फ खाने बस के लिए नहीं किया जाता था, बल्कि उसको बाजार में लाने के लिए, बेचने के लिए, पूंजी कमाने के लिए भी किया जाता था। और इनसे लोगों को भारत से आयात व निर्यात का अवसर प्रदान किया। ये लोग व्यापारी के रूप में जाने जाते थे और जहाँ तक कि ब्रिटिश शासन के पूर्व भी व्यापारी वर्ग मौजूद था, लेकिन बहुत छोटा था, संकुचित था, सिर्फ अपने खाने और अपने गांव कस्बे तक, भारत तक सीमित था। लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद ये व्यापार बाजार जो ये बड़ा वर्ग बन गया, क्योंकि अब यहाँ का सामान जो था वो इंग्ल कच्चा माल वो इंग्लैंड भेजा जाने लगा कम दामों पे उनसे लेके, भारतीयों से सामान लेके, ठीक है। और वहाँ से जैसे यहाँ से कपास ले लिया गया, कच्चे कच्चा रॉ मटेरियल हो गया, कम दामों में लिया गया और फिर इंग्लैंड भेज दिया गया और वहाँ से आ, वस्त्र बनवा के, कॉटन के सूती वस्त्र बनवा के भारत में फिर लाए गए और महंगे दामों पे बेचे गए, ठीक है। औद्योगिक जो पूंजीपति वर्ग को जो कारखानों, मिल तथा खदानों के मालिक थे, तथा दूसरा मजदूर वर्ग था जो फैक्ट्री, खदानों, रेलवे के अंदर कार्य करते थे। अब यहाँ पे भी दो वर्ग का उदय हुआ। एक वो वर्ग हुआ जो पूंजीपति थे, जिनकी फैक्ट्री मिल कारखाने थे, वो उसके मालिक थे। दूसरा वर्ग हो गया मजदूर वर्ग हो गया, जो उस मिल फैक्ट्री कारखानों में या रेलवे के अंदर काम किया करते थे। ब्रिटिश शासन ने नए सामाजिक, आर्थिक और राज्य व्यवस्था की शुरुआत के लिए नए भारतीय वर्ग की जरूरत को समझा, जिसने आधुनिक शिक्षा ग्रहण कर ली हो, खासकर कानूनी, तकनीकी, चिकित्सा, आर्थिक क्षेत्र में। आधुनिक शिक्षा का मतलब है कि ब्रिटिश सरकार ने जो कानून, जो लॉ बनाया था, शिक्षा नीति जो बनाई थी, उसके तहत उसने शिक्षा ग्रहण की और खासतौर पर उसमें इंग्लिश शामिल थी, अंग्रेजी, ठीक है ना। सारे देश में आधुनिक शिक्षा व्यवस्था को शुरू करने का उद्देश्य उनके दिमाग में पहले से ही था और यह अति प्रसारित वर्ग नई सामाजिक, आर्थिक और प्रशासनिक व्यवस्था की देन थी। ये पेशेवर वर्ग ब्रिटिश शासन से पूर्व अनुपस्थित था। इस वर्ग ने विज्ञान एवं कला के क्षेत्र में आधुनिक ज्ञान अर्जित कर लिया था और ब्रिटिश शासन प्रस्तुत कानूनी व्यवस्था ने कानून का अध्ययन करने वालों को अवसर दिया। जो कानून का जानते थे, जिनका नॉलेज था कानून के बारे में, उनको वहाँ पे जॉब दिया गया। जिन्होंने चिकित्सा के यानी कि जो चिकित्सा के बारे में जानते थे, डॉक्टर जो बनना चाहते थे उनको वहाँ पे काम दिया गया, सरकारी अस्पतालों में, मेडिकल कॉलेजों में उनको लाया गया, उनको क्षेत्र उपलब्ध कराया गया। और ब्रिटिश शासन के अंतर्गत भारत में पूंजीवादी धारा के आधार पर परिवर्तन हुआ, लेकिन ये परिवर्तन उतना नहीं था जितना कि फ्रांस, इंग्लैंड, अमेरिका में हुआ था। इसका मतलब था कि साहसिक औद्योगिक विकास है। इसके परिणाम स्वरूप कुछ पुराने वर्ग जीवित रहे, जिनमें गांव के शिल्पकार तथा शहरों के दस्तकार वर्ग शामिल थे। अब उन्होंने जो आधुनिक शिक्षा प्रणाली थी उसके अनुसार लोगों को तो लेके आए हॉस्पिटल में या फिर हम कहें कि कोर्ट में उन्होंने उनको जॉब दिलवाया, काम दिलवाया, लेकिन जो पुराना एक वर्ग था, ठीक है ना, वो जिंदा थे आज भी। यानी गाँवों में शिल्पकार जो हुआ करते थे, शहरों में दस्तकार वर्ग शामिल थे, वो वर्ग आज भी थे और इस संदर्भ में वे कार्य कर रहे थे। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के विकास का कारण यह पूरी तरह से बदल गया था। अब पहले की तरह ग्रामीण जो शिल्पकार होते थे ग्रामीण समुदाय के नौकर नहीं थे। अब उन्होंने अपने द्वारा बनाए गए सामान को बाजार में भेजना शुरू कर दिया था। और शहरी दस्तकार, पहले क्या होता था कि अंग्रेज जो होते थे तो उनको मौका ही नहीं देते थे बेचने का, यदि देते भी थे तो उन्हीं से माल खरीदा करते थे बहुत कम दामों में। लेकिन अब ऐसा नहीं था, हालात बहुत बदल चुके थे और वो क्या करते थे कि जो भी उनका सामान होता था वो अपने वहीं पे बाज़ारों में ही बेचना शुरू कर दिया था। और शहरी दस्तकार जो पहले राजाओं या अमीर व्यापारियों के यहाँ कार्य करते थे, वो अपना माल बाजार में भी बेचना उन्होंने भी शुरू कर दिया। और इसके अलावा जो वर्ग जीवित रह सका था वह था राजघराना, जिन्होंने एक तिहाई भारतीय क्षेत्र पर शासन किया था। वे इसलिए बच सके क्योंकि ब्रिटिशों ने अठारह सौ सत्तावन के बाद कब्जा करने की नीति को त्याग दिया था और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति या विद्रोह के समय ज़्यादातर राज प्रमुख ब्रिटिश सरकार के प्रति वफादार बन गए। जब जो राजघराने थे, जो राजा लोग थे, वो लोग क्या किए कि उन्होंने अंग्रेज़ों को एक तरह से अंग्रेज़ों के वफादार बनना नहीं, अंग्रेज़ जो कहते थे वो उन चीज़ों को मान लेते थे, इसलिए उनके ऊपर ऐसा कुछ भी चीज़ नहीं लगाई गई थी। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा एक बात ध्यान देना कि राज्यों की शक्तियों को ब्रिटिश सरकार के अधीन कर लिया गया था और निवासियों के साथ मिलकर अंग्रेजों ने राज्यों के आंतरिक मामलों में दखल देना शुरू कर दिया था। यदि एक राज्य में किसी दूसरे राजा के यहाँ कुछ भी चल रहा है, युद्ध चल रहा है, तो दूसरे राजा जो कि अंग्रेज के वफादार बने हुए हैं उनके सिपाहियों को वहाँ भेजा जाता था। यही होता था ब्रिटिश सरकार के अपने अधीन कर लेना, उनके राज्य को, उनकी शक्तियों को अपने अधीन कर लेना। यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं कि भूमि कर, अन्न कर बहुत अधिक थे, जिससे राजस्व प्राप्त होता था। वह राजघरानों के ऊंचे जीवन स्तर का खर्च किया जाता था। नई अर्थव्यवस्था के प्रारंभ में राजकुमारों को व्यापारियों, औद्योगिक व वित्तीय क्षेत्र में निवेश अपनी सीमा से बाहर करने का अवसर भी मिला था। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जो आपको एक ये आपका क्वेश्चन है कि औपनिवेशिक काल में नए वर्गों का उदय कैसे हुआ, उद्भव कैसे हुआ, इसके बारे में आपको लिखना है, तो बिल्कुल आप इसको एक्सप्लेन करके लिख दीजिए। बहुत सारे नए वर्गों का उदय हुआ था औपनिवेशिक काल में। अब हम दूसरा अगर क्वेश्चन यहाँ पे लेते हैं कि अंग्रेजों ने जमींदार वर्ग को क्यों उभरने दिया।
इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जमींदार वर्ग है और इसका जन्म हुआ है, थोड़ा इसके बारे में जानना भी जरूरी है। देखिए, इनका जन्म जो हुआ था वो स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से हुआ था, ठीक है ना। मैंने पहले ही आपको कहा था कि अठारह जो सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल एवं बिहार में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा बनाए गए स्थायी बंदोबस्त ने जमींदार वर्ग को जन्म दिया, जो कि कृषि के क्षेत्र में सबसे कुलीन उच्च वर्ग था। और इस वर्ग को जन्म देने से अंग्रेजों का लक्ष्य था भारत में अपने शासन के लिए मजबूत समर्थन हासिल करना, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए, एक्चुअली जमींदार वर्ग का ऐसे हुआ कि मान लीजिए कोई गांव है, कृषक है, जो उन पे राजस्व नीति लगाई गई थी, जो कर लगाई गई थी, वो कर लोग नहीं दे पाते थे जनरली। तो इन्होंने क्या किया कि उस गांव के एक व्यक्ति को जिसके पास ज़मीन कुछ ज़्यादा थी, वहाँ का ज़मींदार बना दिया और उनसे कहा गया कि आप हर साल जो है लोगों से कर लेंगे। और ये उनसे कर लेते थे और कर लेने के बाद ग्यारह में से दस परसेंट जो है वो अंग्रेज़ को दे देते थे और वन परसेंट जो ज़मींदार है अपने पास रखते थे। साथ ही साथ में बिचौलिए का काम करते थे। किसके बीच में? किसान और ब्रिटिश सरकार के बीच में बिचौलिए का काम ये कौन करते थे? ज़मींदार। इसलिए तो इनका जन्म किया गया। अब जो पहले काम किस कृषक वर्ग का ब्रिटिश सरकार से होता था, डायरेक्ट बातें करना या ब्रिटिश सरकार को बार-बार किसान के पास आना पड़ता था, इतने सारे लाखों किसान हुआ करते थे उनके पास। लेकिन जब इस वर्ग का यानी जमींदार वर्ग का उदय हुआ तो क्या हुआ, उन्होंने किसान का और अंग्रेजों का जो संपर्क था वो टूट गया। अब जो भी चीज़ें होती थी, जो भी बातें होती थी, वो सीधे ज़मींदारों से हुआ करती थी। ज़मींदार किसानों का शोषण किया करते थे। अगर वो फसल नहीं उगा पाते थे तो उनकी ज़मीन ही अपने पास रख लेते थे, ठीक है ना। और नेक्स्ट ईयर फसल होने पे अगर वो लगान दे दी तो ज़मीन उनको वापस कर दी जाती थी। काम वो उसी ज़मीन पे करते थे, अपनी ही ज़मीन पे, लेकिन तब भी वो ज़मीन उनकी नहीं होती थी क्योंकि उन्होंने लगान नहीं दिया था, कर नहीं दिया था। इसलिए यहाँ पे जमींदार और किसान के बीच में एक बहुत गहरी खाई आ गई थी। इंडियन भारतीय होते हुए भी इन दोनों में बहुत बड़ी खाई आ गई थी, ठीक है ना। और इसके अलावा ज़मींदार वर्ग की स्थापना करने के पीछे भी प्रमुख उद्देश्य जो था ब्रिटिश शासन का, वो ये था कि आय को स्थायित्व करना, क्योंकि कंपनी जो थी वो वित्तीय संकट से गुजर रही थी, उसके पास पैसे नहीं थे। अब जब पैसे नहीं थे तो भूमि, जो भूमि राजस्व उसने लगाया था उससे बंगाल को, बंगाल से बढ़ाया, और इसके बाद स्थायी बंदोबस्त से राजस्व प्राप्त करने के भी नए तरीके उसे हो गए और ये आसानी भी उसको हो गई, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं, ये जमींदार जो होते थे ब्रिटिशों के एजेंट हुआ करते थे, सरकार को राजस्व का तय करने अदा करने के प्रतिबद्धता कारण, ये मतलब यहाँ पे आप इसको आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। जो लोग राजस्व नहीं अदा कर पाते थे, नहीं जमा कर पाते थे, उन्हें ज़मीन से बेदखल कर दिया जाता था, यानी कि उन्हें ज़मीन नहीं दी जाती थी, उसे अपने पास ज़मींदार रख लेते थे। यदि कोई विवाद झगड़ा होता था तो ज़मींदारों के पास कोर्ट तथा सरकारी मशीनरी थी उनकी रक्षा के लिए तथा उनका पक्ष लेने के लिए। इस कारण जमींदार क्षेत्रों में काश्तकारों की स्थिति बड़ी ही दयनीय हो गई थी और कृषि पर भी इसका बुरा असर पड़ा था। क्यों? क्योंकि काश्तकारों के पास कुछ भी नहीं बचा था वो तथा खाद तथा बीज व खर्चा कर सके। और जमींदारों ने कृषि में सुधार के लिए कुछ भी नहीं किया था, ठीक है ना। तो एक ये भी फैक्ट था। और रूढ़वादी निकाय था हमेशा वर्ग, और यह वर्ग हमेशा ही लोकतंत्र का विरोधी रहा है, तो इसे आप एक्सप्लेन करके लिख दीजिए, ठीक है। काश्तकार जमीनों द्वारा किस तरह शोषित किए जाते थे, तो बहुत आसान है, आप इसको लिख सकते हैं, क्योंकि उनके खाद के लिए किसी भी चीज़ के लिए उनकी सहायता नहीं की जाती थी, ठीक है ना। और जो भी आ, फसल वो उगाते थे वो ज़मींदार ले लिया करते थे, और उनकी ज़मीन भी फसल ना होने पे उनकी ज़मीन भी वो ले लिया करते थे। इसमें बहुत सारे आंदोलन किए गए थे, ठीक है ना। इनमें सबसे इम्पोर्टेंट जो आंदोलन हो तो सूती वस्त्र को लेके भी आंदोलन हुआ, नील को भी लेके आंदोलन हुआ, तो इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है ना। जो कृषक स्वामी वर्ग होते थे ब्रिटिश शासक को अपना दुश्मन मानते थे, ठीक है ना। और जो काश्तकार हैं वो ज़मींदारों को अपना दुश्मन मानते थे, क्योंकि ब्रिटिश शासक जो है कृषक को और दुश्मन था, और इसी तरह से ज़मींदार जो है काश्तकार के दुश्मन थे। तो आप इसको देख लीजिएगा। इसमें इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन मुझे दो ही आपके लगते थे। जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन था वो था कि औपनिवेशिक काल में नवीन राज्यों के उद्भव को रेखांकित करें, यानी कौन-कौन से नवीन राज्यों का उदय हुआ ये आपको बताना है। और साथ में दूसरा जो क्वेश्चन था वो आपका था कि अंग्रेजों ने जमींदार वर्ग को क्यों उभरने दिया, ये भी इम्पोर्टेंट था। और यहाँ पे थोड़ा सा किस प्रकार काश्तकार जमींदार शोषित किए गए इसे एक नज़र देख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो नए वर्गों का उदय, जो आपका लेसन फोर है चैप्टर। चलिए फिर हम नेक्स्ट वीडियो भी आपके लिए लेके आएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट्स करिए, शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।